बॉलिवूड अभिनीता नवाजुदीन सिध्ध की लगतार अपनी पॉर्सनल लाइफ के चलते सोर्ख्यों में बने हुए हैं। रिल लाइफ में वो किसी मजह हुए कलाकार से कम नहीं हैं। लेकिन असल जिंदगी में नवाज को लेकर ऐसी खबरे आ रही हैं जिससे उनकी इमेज कहीं न कहीं लोगों की नजरों में बदलती जा रही हैं। हाल ही में उनकी पतनी आल्या ने उनके पे घरेलू विवात के चलते कई गंभीर आरोप लगाये थे। अब एक्टर की नौकरानी कव एक वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें वो रो रो कर अपनी आपबीती दुनिया के सामने बया कर रही है। नवाजु दिन सिद्धकी के दुबई वाले घर में काम करने वाले उनके नौकरानी सपना का ये वीडियो तेजी से सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है। दरसल ये वीडियो नवाजुदिन सिद्धकी की पतनी के वकील रिजवान ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है वकील ने एक लंबा चोड़ा स्टेटमेंट भे जारे किया है जिसमें बताया गया है कि नवाज ने सपना की हाईरिंग गलत तरीके से करवाई है वकील का दावा है कि नवाजुदिन सिद्धकी ने दुबाई की रिकॉर्ड में सपना को एक अग्यात कम्पनी में सिल्स मैनेजर की नौकरी पर कार्यत बताया जबकि असल में एक्टर ने सपना को अपने बच्चों की देखरे के लिए रखा था कुछ समय पहले ही आलया सिध की बच्चों के साथ भारत लोटके आ गई थी लेकिन नौकरानी सपना वहीं रह गई जिसके बाद अब उसने वीडियो के जर्य मदद की गुहार लगाई है वाइरल हो रहे वीडियो में सपना कहती हुई नजरा रही है कि मैं सपना बात कर रही हूँ मैं नवाजो दिन सर के घर में फस चुकी हूँ मैडम के जाने के बाद सर ने मुझे वीजा लगा कर दिया था मेरी सैलरी से वीजा का पैसा अब वो काट रहे है मत्स नभी को भी सजीर में गॉझा वजा से मुझे बहुत प्रोब्रिम हो लगा और अबरी थिजया वीजाlusive भी कउधी वह बहुत प्रोब्रम में था इसके वजा से इनका भी प्रिजरे का बहुत प्रोब्रम हो रहा था उनको भी इंडिया नहीं जाने दे दे थे तो वह भी बहुत मुस्क्वर से इंडिया पहुंचे हैं तो जब अभी तो यहां पर मैं खेली हूँ तो मेरे पास खाने को कुछ भी चाहिए और एक भी पैसा नहीं है मेन पास तो मैं आपसे हिस रिक्वेस्ट करती हूँ कि मुझे आपका इस वीडियो पर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट कर जरूर बताएं और इस तरह के तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए करारा न्यूजडे और नाइट को सब्सक्राइब करना ना भूले झाल